गोरत्पुर तारा मंडल नौका विहाद पर रव और यूनिटी का आयोजन किया गया जिसमें गोरत्पुर के प्रभारी मंत्री वादल सक्ती मंत्री स्वतंत्र देव सिंग ने मुक्यातित के रूप में भाग लिया मंत्री स्वतंत्र देव सिंग ने सभी प्रतभागियों के साथ तोड में हिस्ता लिया और एकता का संदेश देते हुए आयोजन को प्रोत्साहित किया कारकरम के अंत में मंत्री स्वतंत्र देव सिंग ने बिजेताओं और सभी प्रतभाग्यों को सीर्ड देकर सम्मानित किया साथ ही एक जुर्ता और सामदाई भावना को ब्रहावा देने के लिए इस प्रकार के आयोजनों की आउसक्ता पर बल दिया इस आउसर पर बड़ी संख्या में अस्थानिये लोग और ठेल प्रेमी उपस्तित रहे जिन्होंने इस आयोजन को सफल बनाने में सहयोग दिया चाए महात्मा गांधी के स्वच्चता भियान हो सरदार पटेल की राष्ट की एक का खंडता हो ऐसे सभी महापूर्शों का देश दुनिया के अंदर अधेन नरेंद मोदी आने के बाद सभी का सम्मान बढाना इसी तना भावा भीवरावं बेटकर का पंच तिर्चु उनके सभी पाचो अस्थान को फिर तक भोसित किया उन्होंने आज उसी की आउसर पर गुरकुर में सरदार पठेल की जन्म जयनती एक्तिस्तारी को रहता है उस दिन दिपावली के कारण ये लिने लिया पार्टी ने और अधेन मोदी जी ने उनका आग्रह हुआ कि ये कारकम 29 को हम लोग प्रात अश्काल करें इसी का यहां अपनी सभी संगठनों के द्वारा एंसेसी जितने भी संगठन है और भारती जन्ता पाड़ी का इवा मुर्चापुरा संगठन आज हम लोग दोड़ में भाग लिये हैं आज के आउसर पर सरदार पठेल के विचारों को गाउं गाउं तक ले जाना उनके विचारों को जिवन्त रखना नहीं हम समीं का लर्च है और गोरा कुर से जन्मत नीज के लिए अजीत सिंकी रिपोर्ट